नमस्कार मित्रों, target deputy collector with Vivek Singh sir के में आपका स्वागत है current affair with dauji series में। हम लोग आज बजट के रिगार्डिंग में काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ेंगे। करंट अफेयर के हिसाब से तो जो महत्वपूर्ण है ही, और आर्थिक परिदृष्टिकोण से भी जो चीज़ें जुड़ती हैं तथ्यों के साथ, इसमें कथन और कारक जैसे वाले प्रश्न भी आ जाते हैं और सीधे सीधे प्रश्न आते हैं, उनको क्लियर करेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। ये आपका 2021-22 का बजट है। ठीक है, ये पहला पेपरलेस बजट था, यानी पेपर पे नहीं बना था। तो बजट से जुड़ी कुछ चीज़ें पढ़ लेते हैं कि सबसे पहला बजट भी कब आया था भारत का। देखा जाए तो ईस्ट इंडिया कंपनी के टाइम पे सोलह अट्ठारह सौ साठ में जेम्स विल्सन ने पहला बजट बनाया था। उसमें भारत आज़ाद नहीं था, तो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उस समय। तो जेम्स विल्सन ने पहला बजट घोषित किया गया था और इसी समय निर्धारित हो गया था कि एक अप्रैल से तीस मार्च तक का आपका फाइनेंशियल ईयर रहेगा। ठीक है, पहली बार ये निर्धारित हो गया था आपका अट्ठारह सौ सतासठ में फाइनेंशियल ईयर ऐसा ही रहेगा आपका, जो कि अभी भी चलता है आपका फाइनेंशियल ईयर। ठीक है, और स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने लागू किया था? तो षणमुख चेट्टी ने किया था। षणमुख चेट्टी ने लागू किया था ये आपका स्वतंत्र भारत का पहला बजट। कब? 26 नवंबर 1947 को। ठीक है, याद रखना 26 नवंबर से ही आपका कॉन्स्टिट्यूशनल डे भी बनता है। भारतीय संविधान कितने दिनों में बन के तैयार हुआ था, ये क्वेश्चन अक्सर आया था, दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन में। ठीक है, अतिरिक्त तथ्य जहाँ जुड़ते हैं मैं बताते चलता हूँ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से। बजट का उल्लेख भारतीय संविधान में सीधे सीधे शब्दों में बजट कहकर नहीं किया गया, वार्षिक वित्तीय विवरण कहकर किया गया एक सौ बारहवां अनुच्छेद में। ठीक है, वार्षिक वित्तीय विवरण कहकर इसमें किया गया, जिसमें आय और व्यय का पूर्वानुमानित साल का एक एक्सपेक्टेशन लगाई जाती है बजट की, उसका इसमें पूरा खाका तैयार होता है। ठीक है, पेपरलेस बजट बनाया गया था तो कौन सा ऐप लॉन्च किया गया था? तो यूनियन बजट। ठीक है, यूनियन बजट पे ये सारी चीज़ें मौजूद थी, पेपरलेस था, इसीलिए इसको टेक्नोलॉजिकल डिजिटल टेक्नोलॉजी के हिसाब से उतारा गया यूनियन ऐप के द्वारा। ठीक है, यूनियन बजट। वित्त मंत्री ने केंद्रीय बजट में कितने पिलर आधारित बताया? तो देखो, इस बार के बजट में जो पिलर्स पे बेसिकली बात हुई थी कि इंडियन इकॉनमी अगर अपने आप को अंतर्राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में एक बढ़ती हुई आर्थिक स्थिति को स्थापित करना चाहती है तो किन छः फील्डों में काम करेंगे तब ये हमें प्राप्त होगा। तो इसको देख लेते हैं। ये पॉइंट्स मेंस के हिसाब से भी लिखने के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। स्वास्थ्य और खुशहाली, देखिए कोविड की स्थिति में इंडिया की रैंक में आपको बताते चलूँ कि कोविड प्रदर्शन सूचकांक में भारत की स्थिति 86 है। ठीक है, 86 से ही आपको पता होगा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 भी जुड़ता है।
ठीक है, भौतिक एवं वित्तीय पूंजी अवसंरचना पर काम करना होगा। दूसरा, आकांक्षी भारत के लिए समावेशी विकास, एसडीजी गोल के बारे में बता चुका हूँ। 2030 तक 17 टारगेट्स यूएनडीपी, ठीक है, यूएनडीपी द्वारा निर्धारित किए गए हैं ये, ठीक है, सतत विकास लक्ष्य वो अचीव करने हैं। और फिर मानव पूंजी को फिर से ऊर्जावान बनाना है, ठीक है, ह्यूमन कैपिटल पे जोर देना है। कहीं ना कहीं भारत पश्चिमी देशों की तर्ज पर कार्य कर रहा है, अब भारी उद्योगों की तरफ ध्यान न देकर मानव पूंजी पर काम कर रहा है। अगर एक आदमी को आप अच्छा बना देंगे तो चार लोग का रोजगार जनरेट कर देगा। मोटे शब्दों में से ऐसा समझा जा सकता है कि ह्यूमन कैपिटल क्या होती है। एक ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स भी होता है जिसमें इंडिया की स्थिति हमेशा 126 से 130 के मध्य ही लचक-मचक होती रहती है, ठीक है। ये मैं मोटी-मोटी समझ आपको दे रहा हूँ शब्दों पे भी। नवाचार और अनुसंधान विकास, ठीक है, आर एन डी पे काम करने के लिए भी इन्वेस्टमेंट का काम किया जाएगा। न्यूनतम सरकार और अधिकतम शासन, ये पूर्णतः पश्चिमी तर्ज पर आधारित एक मूल्य है कि जहाँ पर मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस काम करती है, ठीक है। ये पेपर फोर में भी आपको ये लाइन कई बार लिखनी पड़ती है जब कोई केस स्टडी सॉल्व कर रहे होते हो, जब कोई वैल्यूएबल फीडबैक दे रहे होते हो आप। फीडबैक मतलब वे की वे की way forward points after conclusion. जब अपने आप आंसर को कंप्लीट करते हैं तो आप आगे की राह दर्शाते हैं उसमें, ठीक है। ये छः पिलर्स पे इंडिया को काम करना होगा आगे ग्रोथ करने के लिए। आगे देख लेते हैं फिर, ठीक है, पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत नामक एक नई योजना शुरू की गई। इसका कितना एक्सपेंसेस है? चौंसठ हज़ार एक सौ अस्सी करोड़ रुपया, ठीक है। ये अमाउंट हमें पढ़ने में बिल्कुल अलग सा लगेगा, किंतु हाल के वर्षों में देखा गया है कुछ एक महत्वपूर्ण क्षेत्रों पे जो केंद्र सरकार व्यय करती है उसके मिलान चिन्ह पूछ लिए जाते हैं। तो ये एक नहीं पूछे जाएंगे, आपसे चार पूछे जाएंगे और आपको मिलान चिन्ह में मिलाना होगा। तो यदि आपको दो भी पता हो तो कोई गिरेज नहीं है, ये चीज़ आपकी सही हो सकती है, ठीक है। स्वास्थ्य के क्षेत्र पर कितना खर्चा किया गया है? चौंसठ हज़ार एक सौ अस्सी करोड़ रुपया, ठीक है। 2021-22 में राजकोषीय घाटे का लक्ष्य कितना प्रतिशत रखा गया है? तो छः दशमलव आठ, ठीक है, छः दशमलव आठ प्रतिशत। राजकोषीय घाटा होता है, प्राथमिक राजकोषीय घाटा होता है, प्रभावी राजकोषीय घाटा होता है, तो इनमें राजकोषीय घाटा सर्वाधिक होता है। अगर कभी क्रम लगाने के लिए आ जाए तो यही सर्वाधिक मिलेगा आपको, ठीक है। सरकार का लक्ष्य राजकोषीय घाटे को चार पॉइंट दशमलव से कम करने कब तक रखा गया है? तो 2026 तक रखा गया है, ठीक है, 2026 तक रखा गया है आपका। अगला देख लेते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत कितने स्कूलों को गुणात्मक रूप से मजबूत किया जाएगा? तो पंद्रह हज़ार स्कूलों। आपको पता है कि पहली शिक्षा नीति हमारी नाइनटीन एटी फोर के अप्रॉक्सीमेटली आई थी, जो रिसेंटली लास्ट हमारी शिक्षा नीति थी, ठीक है। दोनों के मध्य चौंतीस वर्षों का अंतर है, ठीक है, चौंतीस वर्षों का अंतर बैठता है, चौंतीस पैंतीस वर्षों का अंतर बैठता है। इस प्रकार के कथन कारक वाले भी क्वेश्चन अगर आपने परीक्षा दी होगी तो आपको पता होगा, उसी तर्ज पर आधारित था, ठीक है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2030 तक के टारगेटेड के लिए, लॉन्ग टारगेटेड गोल्स अचीवमेंट्स के लिए बनाई गई है, ठीक है। किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन की सहायता से national institution for one health की स्थापना की जाएगी? तो डब्ल्यू एच ओ, ठीक है। ये डब्ल्यू एच ओ भी आपका 1945 में बन गया था, ये याद रखिएगा, ठीक है। इसके अध्यक्ष आपको पता ही है, चेयरमैन कौन है, टेड्रॉस घेब्रेयेसस है। निर्मला सीतारमण ने मुक्ति की साठवीं वर्षगांठ मनाने के लिए किस राज्य को 300 करोड़ रुपए के आवंटन की घोषणा की है? तो गोवा, ठीक है, गोवा को की है। और गोवा कब बना था आपका? 1987 में, ठीक है, याद रखिएगा। इसकी कैपिटल पणजी है, ठीक है, पणजी है इसकी। अगला तथ्य है, बजट 2021-22 के लिए कृषि और ग्रामीण क्षेत्र के लिए कुल कितना परिव्यय होगा? तो ये आपका 16.5 लाख करोड़ रुपया होगा। ये भी बिल्कुल आप याद रखिएगा। देखिए कुछ क्षेत्र बहुत महत्वपूर्ण होते हैं स्वास्थ्य के, कृषि के, जो भी मानवीय आवश्यकताओं के, मतलब कि निर्धारित, जो कि प्री डिसाइडेड आपकी जो आवश्यकताएं होती हैं उनसे जुड़े क्षेत्रों पर अक्सर योजनाएँ जो भी होती है उस पर व्यय होते हैं, पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। अच्छा, एक कई बार क्वेश्चन आता है गैर योजनागत व्यय और योजनागत व्यय। तो गैर योजनागत व्यय पे जो भी खर्चा होता है उसका फाइनेंस मिनिस्ट्री देखती है, और योजनागत व्यय पे जितना भी खर्चा होगा, जैसा कि नाम से पता चल रहा है, पहले योजना आयोग देखता था, अब नीति आयोग देखता है। और नीति आयोग कब बना आपका? 2015 में बना है, ठीक है। नेशनल इंस्टीट्यूशन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया, ठीक है, बाजार आधारित बेसिकली कॉम्पिटिटिव संवाद को बढ़ाने वाली जैसी नीतियों पर आधारित है। हालांकि योजना आयोग की तुलना में काफ़ी अंतर है उसमें, वर्तमान के भारतीय परिप्रेक्ष्य में काफ़ी ज़्यादा अग्रसर है वो क्रियाएँ, ठीक है, जहाँ पे तीन साल के एक्शन प्लान्स, सात साल के एक्शन प्लान्स और पंद्रह साल के एक्शन प्लान्स हैं। फाइव ईयर प्लान्स को कंप्लीटेड कर गया गया है, बारहवीं पंचवर्षीय योजना अंतिम थी, ठीक है, ये याद रखिएगा। इतने तथ्य यदा पता है तो कथन और कारक और कूट वाले प्रश्न सरलता से आप सरल, सरल कर सकेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, वित्त मंत्री ने किसके लिए एक विकास वित्तीय संस्थान की स्थापना की घोषणा की है? फंड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट की, ठीक है, फंड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट की, डीएफआई, ठीक है, डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। 2021 में अधिकतम कारोबार की सीमा को बढ़ाया है तो छोटी कंपनियों की चुकता पूंजी की अधिकतम सीमा 50 लाख रुपए से बढ़ाकर 2 करोड़ रुपए और तथा अधिकतम कारोबार की सीमा को 2 करोड़ से बढ़ाकर 20 करोड़ रुपए रख दिए। ये ऐसा क्यों किया गया? ऐसा इसलिए किया गया है कि जो बिजनेस इनिशिएटिव्स जो रिस्क लेते हैं, रिस्क टेकर्स होते हैं अपनी इंडस्ट्री में अपने अपने लेवल्स पे, उनको आसानी देने के लिए और औद्योगिक क्रियाओं को तीव्र करने के लिए, ठीक है।
वित्त मंत्री ने दोहरे कराधान से बचाने की घोषणा की है तो एनआरआई को की है, नॉन रिटर्निंग इंडियंस, ठीक है। एनआरआईज होते हैं, बहुत सारे लोगों के घर में होंगे, कुछ ऐसे रेसिडेंशियल निवासी होंगे जो जाके बाहर बस गए हैं, ठीक है। उनके लिए डीटीए आपने सुना होगा कई बार न्यूज़ में, डबल टैक्स एंटी अवॉइडेंस, ठीक है। ये करागान समझौता भारत कई बार आपने देखा होगा सिंगापुर के संग, मलेशिया के संग, मॉरिशस के संग, ठीक है, जापान के संग, ऐसे ऐसे देशों के संग करता है जहाँ पर उसकी व्यापारिक क्रिया अन्य देशों की तुलना में ज़्यादा है, ठीक है। वरिष्ठ नागरिकों की उम्र के लिए आईटी रिटर्न दाखिल करने की आवश्यकता समाप्त कर दी गई। पिचहत्तर वर्ष से जितने भी ऊपर होंगे उनको इनकम टैक्स रिटर्न नहीं नहीं पड़ेगी, ठीक है, ये याद रखिएगा। बजट 2021-22 में सरकार ने कितने रुपए की आय का लक्ष्य रखा है? तो सत्रह दशमलव अट्ठासी लाख करोड़ का रखा गया है। देखिए आय, आय से निकला आयकर, ठीक है। आयकर क्या होता है? एक डायरेक्ट टैक्स होता है, ठीक है, डायरेक्ट टैक्स होता है। क्यों, कैसे डायरेक्ट टैक्स होता है? पे आप ही को करना पड़ेगा क्योंकि आपकी आय हो रही है, आपकी आय हो रही है। जैसे आप कहीं काम कर रहे हैं तो आपको मंथली या फिर फिफ्टीन डेज या वेजेस जैसे भी मिलता हो, अगर आप टैक्स स्लैब के भीतर आते हैं तो आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। और इनकम टैक्स एक डायरेक्ट टैक्स होता है। तो देखो डायरेक्ट टैक्सेस के बारे में मैं आपको ब्रीफ कर दे रहा हूँ। टैक्स दो टाइप के होते हैं, ठीक है, एक होता है डायरेक्ट, एक होता है इनडायरेक्ट, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन सीधे सीधे बनते हैं। डायरेक्ट टैक्स वो होते हैं जैसे कि आपको स्वयं आप प्रभाव डाले, आपको अदायगी करनी पड़े, यदि नहीं करते तो इसके एवज में कुछ आ, आपको आ, सरकार द्वारा निर्धारित जो नियमित नीतियाँ होती है उसके तहत आपके ऊपर अंकुश या रोपण भी लगाया जा सकता है। तो आयकर आपका एक डायरेक्ट टैक्स है। कैपिटल गेन टैक्स, जब आप किसी संपत्ति को बेचते हैं और उस पर आय सृजित करते हैं, मान लो दो सौ रुपये की आपकी संपत्ति थी सपोज दैट, और आपने उसे बेचा है ढाई सौ में, वो सरकार की नज़रों में जो ढाई सौ रुपये आए हैं उसके ऊपर भी टैक्स इम्पोज होता है, उसको ही कैपिटल गेन टैक्स बोला जाता है। सिक्योरिटी टैक्स, जो आप सिक्योरिटीज़ खरीदते हैं सरकार से, ठीक है, उसके ऊपर भी टैक्स होता है, वो डायरेक्ट टैक्स होता है। कॉर्पोरेट टैक्स जिसकी दर सर्वाधिक होती है, कॉर्पोरेट टैक्स भी एक डायरेक्ट टैक्स है। और इनडायरेक्ट टैक्सेस के विषय में मैं आपको बता दूँ, एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन करके एक जीएसटी लाया गया, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्सेस, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्सेस एक सौ बाईसवां संशोधन करके लाया गया। इसके तहत पांच स्लैब बनाई गई, zero point two five percent, five percent, twelve percent, eighteen percent and twenty eight percent, पांच स्लैब बनाई गई गुड्स एंड सर्विसेज टैक्सेस के तहत। किस किस संविधान संशोधन, संविधान संशोधन तो हुआ, पर किस किस अनुच्छेद में हुआ यह भी आपको पता होना चाहिए। ये अनुच्छेद हुए थे 246, ब्रैकेट दो में हुए थे और 269 ए में हुए थे और 279 ए में हुए थे। अब ये क्लॉज कहते क्या क्या है ये भी थोड़ा थोड़ा आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मैं एक एक लाइन बताऊंगा आपको, ध्यान से सुनिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 246 ए टू में ये ये उल्लेख किया गया, केवल संसद के पास यह अधिकार होगा कि माल की आपूर्ति या सेवाओं के अंतर्राज्यीय व्यापार वाणिज्य के विषय में सेवा कर कानून बना सके। ठीक है, अच्छी बात है जी, आपने सेवा कर कानून बना दिया, ठीक है। 269 ए क्लॉज क्या बोलता है? ये कहता है कि अंतर्राज्यीय व्यापार केवल केंद्र द्वारा लगाया जाना है और एकत्र करना और विधि सम्मत वितरित राज्य को करना, ठीक है। जो केंद्र सरकार कानून बना चुकी है, अब जो टैक्स इम्पोज करेगी उसे एक विधि सम्मत के तहत सेंटर और स्टेट में बांट लिया जाएगा, ठीक है। 279 ए क्या कहता है, इसे भी देख लेते हैं। 279 ए क्लॉज कहता है जीएसटी परिषद का गठन, ठीक है। आपने सुना होगा ना जीएसटी परिषद का गठन, जीएसटी काउंसिल बनती है एक, ठीक है। इसकी काउंसिल कैसे बनती है ये, इस काउंसिल में कौन होता है? फाइनेंस मिनिस्टर होता है एक, स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं, ठीक है, और स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर द्वारा नियुक्ति कोई सदस्य भी होते हैं। और काम कैसे करती है ये जीएसटी परिषद, काम कैसे करेगी? ये तीन चौथाई वोटों पर बहुमत के साथ काम करती है, जिसमें कि केंद्र का एक तिहाई वोट होना अनिवार्य है, ठीक है, कुल वोटों का एक तिहाई होना अनिवार्य है, और राज्यों का, सभी राज्यों का दो तिहाई वोट होना अनिवार्य है, ठीक है। ये इस प्रकार से मिलकर काम करेगी, तब कोई निर्णय लिया जाएगा जीएसटी काउंसिल द्वारा, ठीक है। ये आपको मोटा मोटा मैं समझा रहा हूँ, मोटा मोटा तो नहीं है, बहुत अंदर जाके है। तो ये आपको क्वेश्चन जब आएगा इकोनॉमिक्स प्रोस्पेक्टिव पे तो आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। बजट 2021-22 में सरकार ने कितने रुपए का व्यय का लक्ष्य रखा है? व्यय मतलब एक्सपेंसेस टोटल कितना करेगी, ठीक है, खर्चा कितना करेगी? चौंतीस पॉइंट एटी थ्री लाख करोड़, ठीक है, चौंतीस दशमलव तिरासी लाख करोड़ रुपए खर्चा करेगी। देखिए कई बार जो एक्सपेक्टेड होता है उससे ज़्यादा हो जाते हैं खर्चे, उसके लिए कई प्रकार के विधेयक लाए जाते हैं, विनियोग विधेयक, इस प्रकार के खर्चे वर्चे लाए जाते हैं। उसके विषय में मैं क्रमवार चर्चा करूंगा पूर्णतः कन्वेंशनल टॉपिक पे, ठीक है। केंद्र सरकार ने बजट में स्वास्थ्य पर कितना प्रतिशत बढ़ाकर दो दशमलव दो लाख करोड़ कर दिया है? तो एक सौ सैंतीस प्रतिशत खर्चा बढ़ाया गया है। बढ़ाना पड़ेगा, लाजमी सी बात है कि आप इतने बड़े राष्ट्र होकर और इतनी बड़ी जनसंख्या को आप जीडीपी के मात्र दो प्रतिशत खर्चे पे तो संभाल नहीं पाएंगे, तो ठोकर खा कर ही तो जीडीपी में वृद्धि करेंगे और जीडीपी के एक्सपेंसेस में हेल्थ सेक्टर की तरफ ध्यान देंगे, ठीक है।
बजट में केंद्र सरकार ने कितने रकम का विनिवेश का लक्ष्य रखा है? एक दशमलव पचहत्तर लाख करोड़। विनिवेश डिसइन्वेस्टमेंट, आपको पता होगा हाल में एक अलग इसका डिपार्टमेंट भी बना दिया गया है, संभवतः उसका नाम दीपम है, संभवतः तो क्या है परफेक्ट है, दीपम ही है उस विभाग का नाम। विनिवेश वो होता है कि कुछ सरकारी इकाइयों द्वारा उसको अन्य मतलब निजी क्षेत्रों में बेचकर या फिर सरकारी क्षेत्रों में उसका विनिवेश कर कर आय सृजित करना, ठीक है। ये पॉलिसी आपकी 1991 न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी के बाद से स्टार्ट ज़्यादा हो गई थी और अभी भी काम करती है। बजट 2021-22 में कोविड 19 के टीकाकरण के लिए कितने की धनराशि प्रावधान किया? पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए टीकाकरण के लिए किया गया है। जैसे आपकी कोविशील्ड आई, कोवैक्सीन आई, कोवैक आई, ठीक है, एस्ट्राजेनेका से मिली हुई कई आई, तो उनके ऊपर पैंतीस हज़ार करोड़ का खर्चा किया गया है। 2021 में सबसे ज़्यादा रकम किस मंत्रालय को आवंटित की गई है? तो रक्षा मंत्रालय को की गई है चार दशमलव सात आठ लाख करोड़ रुपए के साथ। और ग्लोबल फायर सीज रिपोर्ट में भारत की स्थिति कौन से नंबर पे है? फोर्थ रैंक पे है, ठीक है। मैं सूचकांक भी जो जुड़ते जा रहे हैं इसके साथ आपको सूचित कर देता हूँ, ठीक है। वीडियो में देखिए कई प्रकार के डायमेंशंस जुड़ते हैं और कई प्रकार के टिपिकल फैक्ट्स बताने की कोशिश होती है जो कि आपके एग्जाम प्रोस्पेक्टिवली बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। सिर्फ पीडीएफ संग्रह मत करिए, वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लीजिए। इवन आपको कई बार मना भी किया गया है कि लाइक और subscribe is doesn't matter, but how much you learn from that platform, ठीक है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गैर सरकारी संगठनों, निजी स्कूलों और राज्यों के साथ साझेदारी में कितने नए सैनिक स्कूल स्थापित किए जाएंगे बजट के अनुसार? सौ, ठीक है। ये रक्षा मंत्रालय के अधीन कार्यरत होते हैं। अभी कम है, कई सारे पेरेंट्स चाहते हैं कि हमारे बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ें जो कि सरकारी ही हों, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे लागत कम होती है, एक्सपेंस कम होता है और एजुकेशन क्वालिटी इंटरनेशनली लेवल की होती है, लगभग लगभग उसी तर्ज पे होती है। वित्त मंत्री ने 2021-22 में किस ऊर्जा मिशन को शुरुआत करने की घोषणा की है? तो हाइड्रोजन ऊर्जा मिशन। देखिए 2020-30 तक भारत सरकार 20% का एथेनॉल मिलाने का लक्ष्य भी रखा है पेट्रोल में, ठीक है। वो वाले टॉपिक्स में मैं कवर कर चुका हूँ, अगर आप प्रीवियस वीडियो देख चुके होंगे, ठीक है। निर्मला सीतारमण ने संसद में कितनी बार बजट पेश किया है? तो तीन बार, ठीक है। सर्वाधिक बजट किसने पेश किया है? दस बार, तो मोरारजी देसाई ने, ठीक है, मोरारजी देसाई ने, ठीक है, मोरारजी देसाई ने सर्वाधिक पेश किया। और पहली महिला कौन थी जो बजट पेश करने वाली थी? तो Indira Gandhi. There was only one lady. GDP में कितने प्रतिशत में सरकार और आरबीआई द्वारा घोषित सभी राहत उपायों का कुल अनुमान तेरह प्रतिशत लगाया गया है? ये बिल्कुल इनवैलिड क्वेश्चंस है, मैं ऐसे क्वेश्चंस बिल्कुल डील नहीं करूँगा आपके संग, ठीक है।
केंद्र और राज्य के मध्य जब भी वित्त को लेकर बात होती है तो साधारण सी बात है कि वित्त आयोग की बात होती है, जिसका उल्लेख आपका अनुच्छेद 280 में किया गया है, ठीक है, जो कि जैसे कि अभी पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है आपका, ठीक है, ये रिकमेंडेशंस देगा। इसने क्या किया है कि सेंटर और स्टेट के मध्य जो भी बांटते हैं, जाहिर सी बात है बांटते ही हैं, अनुदानों को बांटते हैं, कर अनुदानों को, तो 42 से 41 परसेंट कर दिया है अब, ठीक है, इसका अनुदान राज्यों का, और रिमेनिंग जितना भी है सिक्स फिफ्टी नाइन परसेंट सेंटर को दे दिया है। इतना पता होना चाहिए कौन से नंबर का वित्त आयोग है, वित्त आयोग कौन से अनुच्छेद में है, 280। अब देख लेते हैं स्टेट फाइनेंस कमीशन, ठीक है, स्टेट फाइनेंस कमीशन 243 आई में होता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। और 243 के में स्टेट इलेक्शन कमीशन होता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। कई बार क्वेश्चन ये आ जाता है कि राज्य की विधान, जो राज्य की विधानसभा के चुनाव होते हैं वो कौन गठित करता है, तो ये आपका इलेक्शन कमीशन करता है। इलेक्शन कमीशन 324 में है, ये याद रखना। केवल इसके पास जो है ना स्टेट इलेक्शन कमीशन, जो राज्य निर्वाचन आयोग है, इसके पास पंचायतों के चुनाव का दायित्व है, ठीक है। पंचायत में चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम उम्र 21 होनी चाहिए, जबकि मतदाता होने के लिए 18 वर्ष होनी चाहिए, ये बात भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। और पंचायतों से संबंधित आपको पता ही है कि कौन सा संविधान संशोधन है, 73, ठीक है, बलवंत राय समिति के तहत पे लाए गए थे, 1993 में किए गए थे। और पंचायती डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो 24 अप्रैल को किया जाता है आपका, यह भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ग्रास रूट लेवल पे जो भी सत्ता के विकेंद्रीकरण जैसी चीज़ें हैं, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। और 73 और 74 अमेंडमेंट से तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें पूछी जाती हैं। इनकी सब्जेक्ट लिस्ट है, एक की 18 है, एक की 29 है। ये क्वेश्चन भी कई बार आता है, अनुसूची वाला आ जाता है, अनुभाग वाला क्वेश्चन आ जाता है। ये क्वेश्चन आपको जहन में रख के चलने हैं, ध्यान देना है। बीमा क्षेत्र में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की सीमा की 49 से बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर गई, 74 कर दी गई है अब, ठीक है। एफडीआई, ठीक है, एफडीआई के बारे में बता चुका हूँ, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट और एफआईआई के बारे में भी कई बार बता चुका हूँ, foreign institutional investment that is known as in hot money, ठीक है। शेयर मार्केट पर काम करने वाली होती है, जितनी जल्दी उछाल होगा उतनी जल्दी से निकाल ली जाएगी, ठीक है। आगामी जनगणना भारत की पहली डिजिटल जनगणना होगी और इसके लिए कितना आवंटन किया गया, तीन हज़ार सात सौ अड़सठ करोड़ रुपए किया गया। ये भी मैं नहीं बताऊंगा, बस ऐसे पढ़ दिया है, ठीक है। तो पहली जनगणना आपको प-, जनगणना पता है किसके कार्यकाल में हुई थी, रिपन के कार्यकाल में। फिर दूसरी सेवेंटी एटी वन में कंटिन्यूसली होने लगी आफ्टर टेन ईयर्स, ठीक है। तो ये सोलहवीं, संभवतः सोलहवीं जनगणना होगी आपकी, डिजिटल बेसिस होगी, डिजिटल, डिजिटलाइजेशन बेसिस होगी, ठीक है। सरकार ने पेट्रोल और डीजल पर कितना कृषि उपकर प्रस्तावित किया गया है? पेट्रोल पर देखिए ढाई रुपये लीटर और डीजल पे चार रुपये लीटर आपका सेस लगाया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। और हाल में तो इनके प्राइजेस में इतने ज़्यादा हाइक्स हैं क्योंकि इसका प्राइस कभी भी सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड नहीं करती, इसीलिए ये राज्यों में अलग-अलग दाम के होते हैं। जैसे यूपी में कुछ होगा, बिहार में कुछ होगा, एमपी में कुछ होगा, छत्तीसगढ़ में कुछ होगा, झारखंड में कुछ होगा, दिल्ली में कुछ होगा, और सभी के प्राइस में फ्लक्चुएशंस देखने को मिलेगा। एक कोटा आता है केंद्र के पास, केंद्र से राज्य सरकारें ले लेती है, राज्य सरकार फिर उसका अपने हिसाब से टैक्स इम्पोज करती हैं और इसका प्रभाव दिखता है और जनता में मतलब कि तनाव उत्पन्न हो जाता है कि फलाना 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 सरकार ने कर दिया, फलाना सरकार ने कर दिया। ये उस सरकार का दोष नहीं है, ये दोनों ही सरकार का दोष है, क्योंकि केंद्र ने महंगा लिया तो राज्य को महंगा दिया और दोनों के मध्य जो टैक्स का लेन देन था वो इंक्रीज़ कर गया और इसका प्रभाव सीधा जनता में पड़ता है। ठीक है, एक समझदारी से सोचने वाला विषय है, किंतु ज़्यादातर जनता तो देखिए सीधी सी बात है, गाड़ी घोड़ा यूज़ करती है, वो अपने प्रयोग करेगी। ठीक है, इनकम टैक्स स्लैब में क्या बदलाव आया? तो टैक्स स्लैब में कोई भी चेंजेस नहीं आया इस बार, नो चेंज के साथ टैक्स स्लैब उतारी गई थी। ठीक है, बजट 2021-22 में केंद्र सरकार ने हाउसिंग लोन पर ब्याज टैक्स स्लैब की योजना कब तक बढ़ा दी है? तो ये आपकी 2022 तक बढ़ा दी है। ठीक है, 2022 तक बढ़ा दी गई है आपकी। ठीक है, केंद्र सरकार ने बजट 2021 में पूरक पोषण कार्यक्रम पोषण अभियान को मिलाकर कौन सा मिशन लॉन्च की घोषणा की है? मिशन पोषण 2। ठीक है, ये इसके संग एक बता देता हूँ, national institute of nutrition N I N, आप कई बार पढ़ते होंगे, ये आपको जीएस में मिल जाता होगा। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन आपका हैदराबाद में है, यह आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट तथ्य है। ठीक है, वित्त मंत्री ने 2021-22 में नेशनल रेलवे प्लान का टारगेट कब तक रखा है? 2030 तक रखा है। ठीक है, 2030 तक का इसका ड्राफ्ट तैयार किया गया रेलवे का। और जल जीवन मिशन शहरी की घोषणा के तहत कितने साल में 2.87 लाख करोड़ रुपए खर्च होंगे? तो अगले 5 साल में होंगे। इसका भी कोई ये इनकॉलेजिबल बिल्कुल गलत क्वेश्चन है ये। ठीक है, स्टार्टअप निवेश में पूंजीगत लाभ छूट को कितने वर्षों के लिए बढ़ाया गया है? तो एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। ठीक है, आदिवासी संग्रहालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? झारखंड में किया जाएगा। आपको पता है झारखंड में जनजातियों की जनसंख्या भी सर्वाधिक है। ठीक है, इस दृष्टिकोण से वहाँ कार्य किया जाएगा। और आदिवासी शब्द का पहला बार प्रयोग आपको मैं बता चुका हूँ, ठक्कर बाप्पा ने किया था। ठीक है, और आदिवासी शब्द का पूर्णतः मतलब कि सटीक परिभाषा भारतीय संविधान में भी उल्लेखित नहीं है। जगह जगह पर आए हुए शब्दों के आधार पर इनसे उनका मूल्यांकन किया जाता है। ठीक है, ये याद रखिएगा कि पूर्णतः इसमें नहीं किया गया उल्लेख, पता होना चाहिए। और इससे संबंधित मैं कमीशन भी बता चुका हूँ, national commission for scheduled tribe, schedule caste और शेड्यूल ट्राइब, ये तीन सौ अड़तीस, तीन सौ अड़तीस ए में, और जो अभी बैकवर्ड वाला बना है 338 बी में बना है। ठीक है, एन सी बी सी जिसे बोलते हैं, national commission for backward commission, पिछड़ा वर्ग आयोग। ठीक है, और पिछड़ा वर्ग आयोग से जेएस रोहिणी कमेटी संबंधित है, ठीक है। उज्ज्वला योजना के तहत 2021-22 में कितने नए परिवारों को लाभ पहुंचाने का टारगेट रखा गया है? तो एक करोड़, ठीक है। ये एलईडी वितरण वाली योजना है, ठीक है। एलपीजी की नहीं, सॉरी, संभवतः ये उज्ज्वला योजना आपकी एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस से संबंधित है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, उज्ज्वला योजना का जो इस ईयर लॉन्च की गई थी, कितना टारगेटेड है, कितने कर चुकी है, ठीक है। कपड़ा उद्योग के लिए अगले तीन सालों में मेगा इन्वेस्टमेंट टेक्सटाइल पार्कों की स्थापना की जाएगी। साठ टेक्सटाइल पार्क स्थापित किए जाएंगे, ठीक है, साठ टेक्सटाइल पार्क। पुराने वाहनों को हटाने के लिए कौन सी पॉलिसी घोषणा की थी? स्क्रैपिंग पॉलिसी की, जो दस से पंद्रह साल पुराने डीजल और पेट्रोल वाले वाहन हैं उनको हटाने की घोषणा की जाएगी। सरकार और आरबीआई द्वारा अब तक घोषित सभी राहत उपायों का अनुमान कितना है? तो 25 लाख करोड़ रुपए से अधिक एक्सपेक्टेड है, ठीक है। और देखिए आरबीआई आपका कब बना था? 1934 में बना था। इसका राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में कर दिया गया था, ठीक है। देश का एपेक्स बैंक है ये, ठीक है, एपेक्स बैंक है, पता होना चाहिए इसके विषय में डेट और मिलान चिन्ह में आई जाती है। सड़क और परिवहन राज्य मंत्रालय ने कितनी आवंटित की है? तो ये एक दशमलव एक लाख करोड़ रुपए किए गए। इसके मंत्री आपको पता है नितिन गडकरी हैं, जो कि रोड मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। 2020-21 में गेहूं खरीद के लिए किसानों को कितनी राशि का भुगतान किया जाएगा? पिचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का, ठीक है। गेहूं आपको पता है एमएसपी कौन निर्धारित करता है? केंद्र के केंद्र सरकार के अधीन सीएसीपी, जो कि उन्नीस सौ चौंसठ में बना था ये, ठीक है, मैं बता चुका हूँ पहले भी। तो ये संस्था आपकी एमएसपी निर्धारित करती है रबी, खरीफ और बगानी फसलों का। टोटल इस समय थर्टी वन के अप्रॉक्स चल रही हैं, ठीक है, थर्टी वन फसलों का किया जाता है लॉन्च एमएसपी। किस केंद्र शासित प्रदेश के लिए बजट 2020-21 में नई गैस पाइपलाइन परियोजना शुरू की गई थी? जम्मू कश्मीर, ठीक है। जम्मू कश्मीर आपको पता है कि एक यूटी बन गई है जिसके अंदर विधानसभा भी शामिल होगी, पुडुचेरी की तर्ज पे पहली यूटी है, ठीक है। ये यूटी आपको पता होनी चाहिए। साथ में लद्दाख को भी घोषित किया गया है जिसमें कोई विधानसभा नहीं होगी, ठीक है। ये आपकी सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट थी। फिर इससे जुड़े अन्य तथ्य भी मैं आपको बता देता हूँ। मुद्रा की कई बार क्वेश्चन आ जाता है मुद्रा की माप से संबंधित, ठीक है। इकॉनमी में क्वेश्चन सीधा सीधा बन जाता है, जैसे एम वन है ना, मुद्रा की माप मापने के लिए इसमें क्या क्या सम्मिलित होता है बता दे रहा हूँ। लोगों के पास करेंसी जो होती है जमा होती है, नोट या सिक्के, और मांग जमाएं, ठीक है, मांग जमाएं, और आरबीआई के पास अन्य जमाएं जो सम होती हैं, ये एम वन के तहत आती हैं, ठीक है। एम वन। एम टू के तहत क्या आता है?
एम वन आता है, ठीक है, और डाकघर की बचतें आती हैं। ये अक्सर पीसीएस में क्वेश्चन सीधा सीधा आता है और आरओ में आता है सीधा सीधा आता है क्वेश्चन ये वाला, ठीक है, एम टू हो जाता है ये। अब देख लेते हैं एम थ्री, चार माप होती हैं। एम थ्री होती है एम वन, जैसा कि एम वन में मैंने उल्लेख किया था आपका, लोगों के पास करेंसी प्लस मांग जमाएँ प्लस आरबीआई के पास अन्य जमाएँ। और एम थ्री के अंदर क्या आएगा, एम वन प्लस सभी व्यापारिक बैंकों के पास टाइम डिपॉजिट, ठीक है, टाइम डिपॉजिट सभी व्यापारिक बैंकों के पास। व्यापारिक बैंक कौन से होते हैं? उन्नीस सौ चौंतीस आरबीआई अधिनियम के तहत दूसरी अनुसूची में सम्मिलित बैंकों को ही व्यापारिक बैंक बोला गया, वाणिज्यिक बैंक बोला गया, ठीक है। एम फोर, एम फोर में क्या आता है? एम थ्री प्लस डाकघर की जमाएँ, ठीक है, जो कि नेशनल सिक्योरिटी सर्टिफिकेट्स जो कि इनको छोड़कर, इनको छोड़कर ये सम्मिलित होती हैं, ठीक है। क्वेश्चन सीधा सीधा बनता है कई बार कि एम वन सबसे संकुचित माप है, ठीक है, सबसे संकुचित माप है ये एम वन, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और सबसे महत्वपूर्ण भी है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट भी है ये मुद्रा की माप बताने में, ठीक है, और सबसे तरल भी है, सबसे लिक्विड भी है ये एम वन, ठीक है। एम थ्री सबसे व्यापक माप होती है, सबसे व्यापक माप होती है एम थ्री, और एम फोर सबसे कम तरल होती है, सबसे कम तरल होती है। तरलता जिसको आसानी से कन्वर्ट किया जा सके, इसको इंग्लिश में लिक्विडिटी बोलते हैं, हिंदी में तरलता, और सामान्य अर्थों में समझने योग्य में जिसे कन्वर्ट किया जा सके आसानी से, तरलता इसे समझिए, ठीक है। और एक क्वेश्चन ऐसे ही बनता है कि जो आरबीआई पैसा छापता है, न्यूनतम कोष जो 200 करोड़ का होता है, ठीक है, जिसमें आपका 115 करोड़ का सिर्फ सोना रहता है, गोल्ड, और 85 करोड़ की विदेशी परिसंपत्तियां होती है, तभी आरबीआई पैसा छापता है, ठीक है, तभी पैसा छापता है। ये तथ्य मैंने अतिरिक्त जो जुड़ने वाले थे इसे इकोनॉमिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बता दिए हैं, ठीक है। और टैक्स के रिगार्डिंग भी कुछ मैं बता देता हूँ आपको। टैक्स के रिगार्डिंग बेसिकली देखिए, जीएसटी अभी नया बना ही है, तो जीएसटी से जुड़े हुए जितने भी आर्टिकल हैं उनके विषय में आपको पता होना चाहिए। जैसे कि दो सौ अड़सठ जुड़ा हुआ है जीएसटी से ही, 269 जुड़ा हुआ है और 270 जुड़ा हुआ है। तो दो सौ अड़सठ बोलता है वैसे कर जो केंद्र द्वारा लगाए जाते हैं और जिनके राज्य द्वारा प्रयुक्त किया जाता है, ऐसे कर जो केंद्र द्वारा लगाए जाते हैं और जो राज्य द्वारा प्रयुक्त किए जाते हैं उन करों का समावेशन दो सौ अड़सठ में होता है। ऐसे कर कौन-कौन से हैं? स्टाम्प शुल्क, औषधि प्रसाधनों और उत्पादनों, उत्पादों पर लगने वाले कर, ठीक है। 268 क्लियर हो गया आपका।
और 269 वो कर होते हैं जो केंद्र द्वारा लगाए जाते हैं और एकत्र भी किए जाते हैं, परंतु संग्रह राजस्व होता है जो राज्य को सौंप दिया जाता है, ठीक है। केंद्र द्वारा ही लगाया जाएगा, केंद्र द्वारा ही एक्सेप्ट किया जाएगा, कलेक्शन भी की जाएगी, पर जो संग्रह होगा सारा टैक्स कलेक्शन राज्य को सौंप दिया जाता है। जैसे उत्तराधिकार कर, एग्जीक्यूटर होता है, उत्तराधिकार कर, संपदा शुल्क, रेलवे का किराया भाड़ा शुल्क और बाजार, ठीक है, साझा बाजार जो कि दोनों के जुड़ रहे हो, केंद्र और राज्य के दोनों बाजार जुड़ रहे हो। 270 में वो कर जो केंद्र द्वारा लगाए जाते हैं, ठीक है, और एकत्र किए जाते हैं, परंतु राजस्व संघ व राज्यों के बीच बांट दिया जाता है, वो आयकर होता है, ठीक है, आयकर, इनकम टैक्स, ठीक है, इनकम टैक्स आयकर आता है। ये डायरेक्ट टैक्स की श्रेणी में आता है और इनडायरेक्ट टैक्सेस को मर्ज करके तो एक यूनिट बनाई दी गई है जीएसटी, ठीक है। ये बात आप याद ध्यान रखिएगा। कई बार, एक बार बहुत पुराना क्वेश्चन है, मैं आपको याद दिला दूं कि वैट, ठीक है, वैल्यू एडेड टैक्स 2006 के अप्रॉक्सीमेटली आया था। सबसे पहले इसे अडेप्ट किया था हरियाणा ने और सबसे लास्ट स्टेट था इसको अडेप्ट करने वाला यूपी, ठीक है। अगर आपने देखा होगा क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी इस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो मेरी कोशिश ये होती है इस करंट अफेयर सीरीज़ में पीडीएफ का कलेक्शन तो आप कर लेंगे, जाहिर सी बात है कि पीडीएफ वितरित की जाएगी तो आप सेव और डाउनलोड करके केवल और केवल कचरा जुटाएंगे, पर जो यहाँ पे जो फ्रूटफुल डिस्कशन होता है वो शायद पीडीएफ में आपको देखने को नहीं मिलता। तो कोशिश करा करिए कि इस वीडियो को या ऑडियो में कन्वर्ट जैसे भी करके आप ज़्यादा से ज़्यादा इसे सुना करिए, क्योंकि इसके अंदर तमाम प्रकार के अन्य तथ्यों को शामिल कर कर इतना ज़्यादा उपयोगी बना दिया जाता है एक छोटी सी पीडीएफ को कि केवल आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होती है। अननेसेसरी डिस्कशन मैं वैसे भी नहीं करता हूँ कि जिससे आपका समय ज़ाया हो, ठीक है। तो ध्यान दिया करिए, ऐसी पीडीएफ को केवल संग्रह ना करें, इसको यहाँ पे आके वीडियो आप पूरी देखिए और समझिए। काफ़ी सारी जानकारी आपको एक मंच में उपलब्ध कराई जाने की हमारी कोशिश रहती है, ठीक है।